Hello friends, welcome to my channel Shibani Debnath ke videoz. मैं हूं Shibani Debnath और जैसे कि आपको पता है कि हमारी इस चैनल के माध्यम से रोजगार और SarkariYojana से संबंधित जानकारी आपको प्रदान करते हैं। और आज हम ऐसा ही एक खास SarkariYojana के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि बेरोजगारों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है और इस योजना का नाम है PradhanMantri Bharatiya Jan Aushadhi Yojana। दोस्तों, प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना की शुरुआत 2015 में की गई थी। हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के इस योजना की घोषणा करते समय कहा कि इस योजना के अंतर्गत लोगों को सस्ती दर पर दवाई उपलब्ध कराई जाएगी। देश के अलग-अलग भागों में जन औषधि केंद्र खोले जाएंगे और लोगों के लिए सस्ती दवाएं वहां पर उपलब्ध कराई जाएगी। इस योजना के अंतर्गत जो जन औषधि केंद्र खोलना चाहते हैं उन्हें सरकार द्वारा सहायता प्रदान की जाएगी। आज की इस वीडियो में हम आपको जन औषधि परियोजना के बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे और बताएंगे आपको इस योजना के तहत दो लाख पचास हज़ार रुपये की वित्तीय सहायता कैसे पा सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले अगर आप मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम आपके लिए जो भी SarkariYojana और रोज़गार से संबंधित वीडियो लेकर आए तो इसकी जानकारी आप पा सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। दोस्तों, इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाओं का खर्च बहुत ज़्यादा होने के कारण कई लोग बिना दवा के ही अपनी जान से हाथ तक धो बैठते हैं। ऐसे लोगों की मदद के लिए भारत सरकार ने भारतीय जन औषधि परियोजना की शुरुआत की है। इसका मुख्य उद्देश्य गरीब लोगों को एवं मध्यवर्ती परिवारों को सस्ती दवाइयाँ उपलब्ध कराकर उनकी सहायता करना है। इस योजना के अंतर्गत न केवल लोगों को सस्ती दवाइयाँ मिलेगी बल्कि लोगों को काम भी मिलेगा, क्योंकि जन औषधि केंद्र खोलने के लिए उन्हें सरकार द्वारा वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। यानी कि जो लोग दवाइयों से संबंधित अपना बिजनेस खोलना चाहते हैं उन्हें भी स्वरोजगार का मौका दिया जाएगा। इस योजना के तहत तेज़ी से दवाइयाँ बिक्री होगी और उस बिक्री पर लगभग 20% तक का कमीशन मिलेगा। इस योजना के तहत अधिकतम दस हज़ार रुपये तक का इंटेंसिव हर महीने दिया जाएगा। और जो लोग नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में रहते हैं और वहां रहते हुए न जन औषधि केंद्र खोलते हैं तो उनको हर महीने पंद्रह हज़ार रुपये तक का इंटेंसिव दिया जाएगा। इसके अलावा जो लोग नॉर्थ ईस्ट राज्यों में रहते हैं उनको भी वहां पर जन औषधि केंद्र खोल खोलने के लिए अधिकतम पंद्रह हज़ार रुपये तक का इंटेंसिव प्रदान किया जाएगा। दोस्तों, यदि कोई दिव्यांग व्यक्ति जन औषधि केंद्र खोलता है तो उस व्यक्ति को चालीस हज़ार रुपये तक की वित्तीय सहायता दी जाएगी। जो व्यक्ति जन औषधि केंद्र के द्वारा एक महीने में एक लाख रुपए तक की बिक्री कर लेते हैं, उनको तीस हज़ार रुपये तक की कमाई होने की आशा है। दोस्तों, आपको बता दें कि केंद्र सरकार जन औषधि केंद्र खोलने के लिए प्रोत्साहन के रूप में पाँच लाख रुपए से सात लाख रुपए तक की राशि भी प्रदान करेगी। जन औषधि केंद्र खोलने के बाद सरकार की तरफ से साढ़े छः सौ से ज़्यादा दवाइयाँ उपलब्ध करवाई जाएगी। अब बात करते हैं भारतीय जन औषधि परियोजना के तहत औषधि केंद्र खोलने के लिए पात्रता मानदंड क्या है। भारत सरकार ने जन औषधि केंद्र खोलने के लिए तीन तरह की कैटेगरी बनाई है, जो कि इस प्रकार है। बेरोजगार pharmacist, doctor, registered medical practitioner, trust, NGO, private hospital, society, self help group category से संबंधित लोग भारतीय जन औषधि परियोजना के तहत औषधि केंद्र खोलने के लिए अपने आप को नामांकित कर सकते हैं। जन औषधि केंद्र खोलने के लिए रिटेल ड्रग सेल्स का लाइसेंस होना अनिवार्य है। फॉर्म भरना होगा, जिसको भरने के बाद ही औषधि केंद्र खोलने की आज्ञा मिलेगी। भारत में रहने वाले लोग ही इस योजना के अंतर्गत औषधि केंद्र खोलने के लिए अपना नाम नामांकित कर सकते हैं। जो व्यक्ति जन औषधि केंद्र खोलना चाहता है, उसके पास लगभग 120 स्क्वायर फुट की जगह होना अनिवार्य है। किराए पर ली हुई जगह, अपनी खुद की जगह पर जन औषधि केंद्र खोलने के लिए व्यक्ति आवेदन कर सकता है। बैंक की डिटेल, जिसमें कम से कम पिछले तीन सालों के ऑडिट को दिखाना अनिवार्य है, क्योंकि इसी से ही पता चलेगा कि स्टोर चलाने के लिए आर्थिक रूप से व्यक्ति सक्षम है या नहीं। जन औषधि केंद्र खोलने के लिए शुरुआत में ढाई लाख तक का खर्च आ सकता है और जिन व्यक्तियों को सरकार की तरफ से सहमति मिल जाएगी, उनका पूरा खर्च सरकार की तरफ से उठाया जाएगा। फर्नीचर के लिए एक लाख की सहायता सरकार द्वारा की जाएगी। शुरुआत में मुफ्त दवाओं के माध्यम से एक लाख की सहायता सरकार द्वारा दी जाएगी। कंप्यूटर, इंटरनेट एवं प्रिंटर आदि की प्रतिपूर्ति के लिए पचास हज़ार रुपये भी वित्तीय सहायता के रूप में दिए जाएंगे। जन औषधि केंद्र खोलने के लिए आवश्यक दस्तावेजों का होना अनिवार्य है, तभी कोई व्यक्ति जन औषधि केंद्र खोलने के लिए सरकार की सहमति प्राप्त कर सकता है। Aadhaar card, PAN card, bank details, अगर कोई दिव्यांग व्यक्ति है तो उससे जुड़ा हुआ दस्तावेज, हॉस्पिटल, एनजीओ से कोई आवेदन करना करता है तो संस्था का रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र, सक्षम प्राधिकारी से उपलब्ध बिक्री लाइसेंस, ड्रग्स लाइसेंस, फार्मासिस्ट का प्रमाण पत्र, पिछले तीन साल की बैंक स्टेटमेंट, बैंक से लोन लेने के लिए लिया हुआ सैंक्शन लेटर। अब बात करते हैं जन औषधि केंद्र खोलने के लिए आवेदन कैसे करें। जन औषधि केंद्र खोलने के लिए कोई भी व्यक्ति आवेदन कर सकता है। जो भी व्यक्ति जन औषधि केंद्र खोलना चाहता है, उस व्यक्ति को इसके वेबसाइट पर जाकर आवेदन पत्र डाउनलोड करना होगा। आवेदन पत्र डाउनलोड करने के बाद आवेदन शुल्क पाँच हज़ार रुपये का भुगतान करना पड़ेगा। इसके अतिरिक्त यदि कोई व्यक्ति ऑनलाइन ही रजिस्ट्रेशन करना चाहता है तो उस व्यक्ति को ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक पर जाना होगा। इस लिंक पर जाते ही डायरेक्ट फॉर्म ओपन हो जाएगा, जिसमें जानकारी भरी जा सकती है और रजिस्ट्रेशन फॉर्म को सबमिट किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त भारतीय जन औषधि परियोजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा जा सकता है। इस साइट पर जाने के बाद रजिस्ट्रेशन पेज खुल जाएगा। रजिस्ट्रेशन पेज में सारी गाइडलाइंस पढ़ने के बाद अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद एक नया पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में साइन अप पर क्लिक करना होगा और आईडी तथा पासवर्ड जनरेट करना है। साइन इन करने के बाद एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म में मांगी हुई सारी जानकारी जैसे कि नाम, आधार संख्या एवं अन्य डिटेल भरनी होगी। सारी डिटेल भरने के बाद कुछ दस्तावेज अपलोड करने होंगे। दस्तावेज अपलोड करने के बाद फॉर्म को सबमिट करना होगा। इसी साइट पर व्यक्ति स्टेटस चेक कर सकता है कि उसके रजिस्ट्रेशन फॉर्म को अप्रूवल मिला है या नहीं। दोस्तों, भारत सरकार ने लोगों की मदद के लिए और दवाइयों को सस्ती दरों पर दिलवाने के लिए ही इन औषधि केंद्रों को खोला है और इसका फ़ायदा सभी लोगों को अवश्य उठाना चाहिए। इस योजना के माध्यम से अपना औषधि सेंटर खोलने के लिए भी लोगों को सहायता प्रदान की जा रही है, जिससे लोगों को रोजगार भी मिलेगा। आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर अवश्य करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।